आदाब, नमस्ते, सत श्री अकाल। मैं Saira TV N seven news में आप सभी का खैर मकदम करती हूँ। यूँ तो
Gandhi hospital में आउटसोर्सिंग स्टाफ नर्सों का पिछले चार दिनों से एहतजाज अपनी तनख्वाह को लेकर के चल रहा है। तनख्वाह को बराबर देने और ज़्यादा देने की मांग की जा रही है। उनकी शिकायत है कि नए आने वाले नर्सों को पच्चीस हज़ार हर महीने बिना नागा दिए जा रहे हैं, जबकि कई सालों से अपने खिदमात को अंजाम देने वाली ये पुरानी नर्सें, जिनको तजुर्बा भी ज़्यादा है, उनकी तनख्वाह रोक दे रोक दी जा रही है, टाइम पर नहीं मिल रही है और कम मिल रही है। अब इस एहतजाज में शामिल हो गए हैं फोर्थ क्लास के स्टाफ भी। आज Gandhi hospital के स्टाफ की एक और गैर ज़िम्मेदाराना और गफलत का एक और केस सामने आया है, जिसकी वीडियो सोशल मीडिया पर बहुत वायरल हो रही है। शायद वो इसी एहतजाज के नतीजे के तौर पर सामने आई है। ये हॉस्पिटल में एक कोरोना का मरीज़ जब फौत हो गया तो कुछ घंटे तक उसकी लाश उसी बेड में, वहीं पर उसी वार्ड में दूसरे मरीज़ों के साथ पड़ी रही। बदबू फैलने और इन्फेक्शन के डर से वार्ड में दूसरे पेशेंट में भागदौड़ मच गई। Gandhi hospital के सुपरिटेंडेंट राजा राव ने कहा कि आउटसोर्सिंग नर्सेस स्टाफ के स्ट्राइक की वजह से लाश को हटाने में देरी हुई है।